कॉलन के लिए यह साइन यह मां चुछ किया जाता है वेंज यू आर डायलोग नोटिस दी कॉलन बिट्वीन दी नेम ऑफ अ किरेक्टर एंड डी वर्ड्स दैट ही शी स्पीक्स कॉलन इस यूज टो इंट्रिव्ड डिस्क्रिप्शन एन एक्स्प्लेनेशन और लिस्ट ओकी कि जो कॉलन है यह वहला जो साइन है जब आप डायलोग पढ़ रहे होते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि जो करेक्टर का नाम होता है ठीक है और जो वह वर्ड्स भोल रहा ह तो उनके दरम्यान में कॉलन यूज होता है ठीक है कॉलन इस यूज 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 के जाता है डिस्क्रिप्शन के लिए जब आप कुछ डिस्क्राइब कोई डिस्क्रिप्शन दे रहे हूं या फिर आप कुछ एक्स्प्लेन कर एक्स्प्लेनेशन के लिए या पिर लिस्ट की बात हो रही हो ठीक है लिस्ट की बात हो रही हो तब भी हम कॉलन का यूज़ करते हैं फॉर एक्जेंपल शी वुड ओन अनली वन काइंड ओफ पेट असाइमा स्केट ठीक है तो यहां पर कॉलन का यूज़ आएगा अब देखें इसमें डिस्क्रिप्शन है ठीक है तो यहां पर कॉलन आएगा टू स्वेटर्स अन्यू टेंट एंड थ्री ट्वाइब कार्स यहां पर लिस्ट बताई जा रहे है तो भी कॉलन का यूज़ किया जाता है The next is rules of capitalization The first rule is we capitalize the first letter of the first word in a sentence जब भी sentence start होता है तो जो उसका first word होता है वो हमेशा capital होता है ठीक है for example where is my ball, this is my brother, you need a racket if you are going to play tennis अब देखें W, T, U यह सारे capital है The next rule is we also use a capital letter for the first letter of the first word in direct speech direct speech में भी हम first letter जो है वो capital E यूज़ करता है जैसे Samir said this is my brother, where is my ball, tayyab asked you will need a pencil if you are going to write something, said Jamal ठीक है अब इसमें देखें W, U, T, T, यह सारे capital use किये गये है The next is the word I is always written as a capital letter word I को हमेशा capital letter में लिखा जाता है We use a capital letter to begin the names of people and places Capital letter जब हम लिख रहे हो people के name begin to begin the names of the people and places तब भी हम यूज़ करते है capital letter जैसे के पाकिस्तान, मिनारे पाकिस्तान, कैबर पास्वसीम, अकरम, अब्दु सतार एहदी तो यह सारे capital letter यूज़ होते हैं ठीक है Capital letters are also used in titles of book, आप title, film, play, book के title की बात करें तब भी capital letter यूज़ होगा The next is rule number 9, we also use a capital letter for the first letter in words and press this that we use for saying hello and goodbye जब आप कहते हैं hello या फिर goodbye तब भी आप उसका first letter capital यूज़ करते हैं For example, hi, good morning, see you later, have a nice day, take it easy, bye ती कैपिटल यूज़ का बी कैपिटल की